लगभग सभी फोटोग्राफर के मन में ये प्रश्न रहता है कि मैं अपने photography का कितना चार्ज करूं। कभी कभी ऑर्डर लेने की होड़ में इतना कम चार्ज कर लेते हैं कि उन्हें पता ही नहीं चलता कि वो लॉस में काम कर रहे हैं। आइए इसी समस्या से निपटने के लिए हम आपको मैथमेटिकल फॉर्मूला बताते हैं। आप अपने बिजनेस संबंधित सारे खर्चे एक जगह लिख दीजिए, इसमें आपका मासिक वेतन भी जुड़ा होना चाहिए। एक साल में कितने वेडिंग ऑर्डर कवर करते हैं उन्हें लिख लीजिए। अब इस कुल खर्चे में से कुल ऑर्डर संख्या का भाग दे दीजिए। जो भी अमाउंट आएगा वो आपके काम का मिनिमम कीमत होगा। यदि आप उससे कम में काम करते हैं तो आपको घाटा होगा। आइए अब आपको डिटेल में समझाते हैं।
अपने photography के काम का सही प्राइसिंग करने के लिए एक चार्ट बना लें तथा उसमें अपने बिजनेस से रिलेटेड सारे खर्चे लिख दें। सबसे पहले आपके पास जितने भी कैमरा तथा दूसरे इक्विपमेंट हैं सबकी प्राइस जोड़ लें। पूरी कीमत का 20% अलग से बैंक में रख दें। ये पैसा आपके इक्विपमेंट की डेप्रिसिएटेड वैल्यू है। ये भविष्य में नया कैमरा खरीदने में काम आएगी। अब इस चार्ट को देखिए, ये किसी फोटोग्राफर के मार्केट में एंट्री करने की प्राइसिंग चार्ट है। वो अभी नया है, कैमरा भी एंट्री लेवल का ही है, कोई दुकान या ऑफिस नहीं है, ऐसे में रिलेशन कांटेक्ट आदि से ऑर्डर लेकर काम करता है। यदि वो प्रति वर्ष 36 शादी के ऑर्डर ले लेता है और यदि प्रति शादी दस हजार लेता है तो उसे बीस हजार रुपये महीने की इनकम हो जाएगी। अगर कोई अच्छा कैमरा ले लेता है और बिना कोई दुकान ऑफिस के घर से ही ऑर्डर लेकर काम करता है, शादी की सिर्फ सॉफ्ट कॉपी ही देता है, कोई कर्मचारी नहीं है, अकेले काम करता है, लेकिन काम अच्छा है तो प्रति वेडिंग वो पंद्रह हजार चार्ज कर सकता है। इससे उसे तीस हजार महीने की इनकम हो जाएगी। कोई फोटोग्राफर थोड़ा और एक्सपीरियंस होने तथा एक्स्ट्रा कैपिटल होने पर एक वीडियो कैमरा भी ले लेता है, एक एम्प्लॉय भी रख लेता है जिसे वीडियोग्राफी का नॉलेज हो, तब वो वीडियो तथा सॉफ्ट फोटो वेडिंग पैकेज का पच्चीस हजार चार्ज कर सकता है। इस बिजनेस में उसे खुद के लिए चालीस हजार रुपये महीना बचेंगे। यदि कोई फोटोग्राफर पूरा स्टूडियो सेटअप बना लेता है, सारे इक्विपमेंट, लाइट आदि ले लेता है, एक दुकान या ऑफिस भी ले लेता है, बिजनेस बड़ा है तो एम्प्लॉय भी बढ़ाने पड़ेंगे, विज्ञापन का खर्च भी बढ़ाना पड़ेगा, मार्केट से एडिटिंग कराना पड़ेगा, एल्बम का भी खर्च जोड़ना पड़ेगा। इस लेवल का पैकेज पचास हजार में देने पर फोटोग्राफर को पैंतालीस हजार रुपया महीना तक बच जाएगा। पिछले पैकेज में यदि फोटोग्राफर एक कैंडिड कैमरा और जोड़ लेता है तो यही पैकेज वो साठ से सत्तर हजार में दे सकता है। इसमें उसे पचास से साठ हजार महीना तक की इनकम हो जाएगी। चार्ट सिर्फ एक अनुमान के लिए है, इसमें जहां भी पैसे बचाएंगे वो फोटोग्राफर की एडिशनल इनकम होगी। मार्केट का ट्रेंड अब बदल गया है। वीडियोग्राफी की जगह सिनेमेटोग्राफी आ गई है। इसके लिए हल्के वजन के अच्छे मिररलेस कैमरा आ गए हैं। जिम्बल, ट्राली, स्टेबलाइजर जैसे इक्विपमेंट आ गए हैं। प्री वेड शूट का चलन बहुत बढ़ गया है।
इन सब के लिए नए इक्विपमेंट में कैपिटल लगेगा। साथ ही टीम में एम्प्लॉय भी बढ़ाने पड़ेंगे। पूरा सामान और अच्छी टीम हो तो फोटोग्राफर एक लाख से दो लाख तक चार्ज कर सकते हैं, जिसमें उन्हें एक लाख से डेढ़ लाख महीने तक बच जाएगा। आशा करते हैं कि ये सारे चार्ट देखकर आपको अपने काम को असेस करने में आसानी होगी। आप सिर्फ अपने खर्चे जोड़ते जाइए, जहां तक हो सके अपने खर्चे कम करते जाइए। एम्प्लॉय उतने ही रखिए जितनी जरूरत हो। अपने इक्विपमेंट में नए तथा मॉडर्न सामान जोड़ते रहिए। सारा हिसाब चार्ट के अनुसार लिखते रहिए, इससे आपको अपने असाइनमेंट की वैल्यू जोड़ने में आसानी होगी। आपके कॉम्पिटिटर क्या चार्ज कर रहे हैं उसका हिसाब जरूर रखिए, लेकिन अपने काम की कीमत को गिरा के कभी कोई ऑर्डर मत लीजिए। अपने काम को अच्छा से अच्छा देने की कोशिश करिए। अपने एम्प्लॉइज को भी अच्छी से अच्छी ट्रेनिंग दीजिए ताकि वो भी अच्छा परफॉर्म करें।
ये आंकड़े सिर्फ wedding photography के हैं। वेडिंग के अलावा फोटोग्राफर बाकी के समय जो और ऑर्डर जैसे कि बर्थडे पार्टी, सोशल इवेंट्स, गृह प्रवेश आदि का काम करेगा, उसकी आय अलग से होगी। अगर इसी प्रकार अपने इनकम और खर्चों का हिसाब रखकर अपनी प्राइसिंग करेंगे तो फायदा ही फायदा होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो कृपया लाइक और शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।